जय हिंद, esmartereveryday Channel में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर मैं जो बात करने वाला हूँ इस वीडियो में, यहाँ पर goa university द्वारा जारी की गई नई भर्ती के बारे में बात करूँगा। अगर आपने ट्वेल्थ, डिप्लोमा या ग्रेजुएशन कर रखा है तो आपके लिए वैकेंसी है। दोस्तों वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, सारा कुछ बताने वाला हूँ। ये जो वैकेंसी निकाली गई है यहाँ पर दोस्तों LDC, MTS, junior civil और जूनियर इलेक्ट्रिकल की यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों पूरा वीडियो आप अंत तक जरूर देखिएगा, मैं जो भी यहाँ पर सिलेक्शन क्राइटेरिया है सारा कुछ बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर goa university की ऑफिशियल वेबसाइट है। दोस्तों दोस्तों इस चैनल का मोटो यही है कि आपको जेन्युइन निकली हुई भर्ती के बारे में ही बताया जाता है ताकि आपको सही जानकारी सही समय पर मिल सके। यहाँ पर आप देख रहे हैं यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पर नीचे आएंगे, नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वैकेंसी निकाली गई है आपके सामने शो हो रही होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो non teaching post, junior engineer, lower division clerk और Multi Tasking Staff की यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों ये आपके सामने शो रहा जो ऑफिशियल नोटिस जो goa university द्वारा जारी किया गया है, इसका जो पीडीएफ है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो जेई का यहाँ पर जेई सिविल के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकाल रखी है। अगर आपने डिप्लोमा या डिग्री कर रखा है तो आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जेई इलेक्ट्रिकल की निकाली गई है, इसमें भी सेम है, अगर आपने डिप्लोमा या डिग्री है तो भी आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर आपके लिए यहाँ पर एक टर्म एंड कंडीशन दी गई है, आपको जो नॉलेज होनी चाहिए आपको कौनकरी की यहाँ पर नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा LDC की बात करें तो यहाँ पर आपने हायर सेकेंडरी पास कर रखा है यानी कि ट्वेल्थ पास कर रखा है तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल है। इसके अलावा यहाँ पर कौनकरी की आपके पास, इसमें भी आपको कौनकरी की नॉलेज होनी चाहिए। इसके अलावा हम बात करें MTS की, तो MTS में भी यहाँ पर जो वैकेंसी निकाल रखी है, यहाँ पर जो है आपने सिर्फ यहाँ पर जो है आपने ट्वेल्थ पार, ट्वेल्थ पास कर रखा है तो भी आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर वैकेंसी का डिटेल यहाँ पर दे रखा है, अलग-अलग यहाँ पर कैटेगरी वाइज वैकेंसी को यहाँ पर बांटा हुआ है। इसके अलावा हम बात करें तो इसमें भी आपको कौनकरी की नॉलेज होनी चाहिए। चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसको आवेदन कैसे करना है और यहाँ पर क्या अदर स्टेट वाले आवेदन कर सकते हैं या नहीं कर सकते, तो वीडियो को अंत तक आप जरूर देखिएगा। इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है। और यहाँ पर फीस की बात करें तो यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर 200 रहने वाला है और लास्ट डेट की बात करें तो यहाँ पर 8 मार्च 2021 तक आपको फॉर्म को यहाँ पर आवेदन कर देना है दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ यहाँ पर मेंशन किया गया है, यहाँ पर जो डिटेल दे रखी है, यहाँ पर फोटोग्राफ की आपको मैक्सिमम साइज आप देख सकते हैं। आपको फोटो जो फॉर्मेट है आपको J P G E, J P E G में यहाँ पर आपको अपलोड करना रहेगा, ठीक है। यहाँ पर सारे डॉक्यूमेंट आप देख सकते हैं। चलिए जो ऑनलाइन आवेदन करने का प्रोसीजर है मैं आपको बताता हूँ कैसे आप आवेदन कर सकते हैं। सिंपली यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक ऑनलाइन का यहाँ पर यूआरएल दिया गया है, सिंपली आपको इसको क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करेंगे तो जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। ये आप देख रहे हैं एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो गया है। जैसे कि यहाँ पर जॉब कैटेगरी आपको सेलेक्ट करना है, आप जिस भी इसमें अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर रिक्वायरमेंट फॉर पोस्ट एमटीएस में जैसे अप्लाई करना चाहते हैं तो इस पर आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर एक नोटिस आ जाता है। यहाँ पर लिखा गया है candidate with caste certificate issue by competent authority from government of Goa are only eligible to apply for selection category post. दोस्तों ये जो वैकेंसी निकाली गई है ओनली फॉर गोवा के लिए निकाली गई है, ठीक है। तो गोवा वाले ही सिर्फ इस फॉर्म के लिए आवेदन कर सकते हैं दोस्तों, अदर स्टेट वाले इस फॉर्म के लिए आवेदन नहीं कर सकते। दिया गया है यहाँ पर अपना सरनेम फर्स्ट नेम डाल के यहाँ पर सिंपली आपको सबमिट कर देना है। अगर फॉर्म भरते समय किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम होती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए डेली गवर्नमेंट जॉब अपडेट पाने के लिए। Thank you for watching. जय हिंद।